हे गाइस, जय हिंद। मैं हूं संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं agri Mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं agriculture jobs के बारे में, जो कि पोस्ट का नाम है सब डिविजनल एग्रीकल्चर ऑफिसर। तो सारा कुछ डिटेल हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट क्या है, उसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या है, सैलरी क्या रहने वाली है और आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है। तो सारा कुछ डिटेल यहाँ पर हम बताएंगे। आपको इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहना है और जल्दी से इस वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर हो सके। अगर आगे हम यहाँ पर बात करें तो आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का, और यहाँ पर जो है पोस्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर रिक्रूटमेंट आया है। पोस्ट का नाम है सब डिविजनल एग्रीकल्चर ऑफिसर। तो यहाँ पर जो है अलग-अलग कैटेगरी के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर आप जो है वैकेंसी का, पोस्ट का यहाँ पे आप डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। बात करें जनरल की या अनरिजर्व की तो 24 पोस्ट यहाँ पर है। एससी ऑफ हरियाणा की एक पोस्ट, बीसीबी के लिए एक, टोटल 26 पोस्ट है, यानी कि यहाँ पर 26 पोस्ट हैं। बाकी फिर ये यहाँ पे अलग से भी दे रखा है, तो 26 पोस्ट यहाँ पे है। और अगर इसके लिए हम अगर ओपनिंग डेट की बात करें, सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो 16/9/2021 ये ओपनिंग डेट है। क्लोजिंग डेट जो है 6/10/2021 और फीस पे, पे करने का भी 6/10/2021 यहाँ पर डेट होने वाली है। आगे फिर से यहाँ पर यही बताया गया है सब डिविजनल एग्रीकल्चरल ऑफिसर के लिए, तो ओपनिंग डेट है 16/9/2021, इम्पोर्टेंट है, और क्लोजिंग डेट 6/10/2021। क्लोजिंग डेट के पहले पहले आप जो भी एलिजिबल स्टूडेंट हैं यहाँ पर आवेदन ज़रूर कर दीजिएगा। आगे अगर इसके ऑफिशियल वेबसाइट की हम बात करें तो W W W dot H P S C dot G O V dot in ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और सारी जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। आगे अगर हम बात करें, यहाँ पर कुछ एलिजिबिलिटी से रिलेटेड पॉइंट्स को दे रखा है तो जिसको आप पढ़ सकते हैं। फिर कैसे अप्लाई करना है तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है और लास्ट डेट से पहले पहले ही आप अप्लाई कर दीजिएगा। बाकी यहाँ पर फिर अगर हम बात करें, फिर से यहाँ पे पोस्ट वाइज बाइफर्केशन दे रखा है कैटेगरी वाइज, तो ये आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। 24 जनरल या अनरिजर्व की हैं तो टोटल 26 यहाँ पर SDAO की पोस्ट यहाँ पर है। आगे अगर इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम बात करेंगे तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर यहाँ पे हम बात करेंगे तो यहाँ पर BSc agriculture honours Plus second class MSc agriculture की डिग्री यहाँ पर होनी चाहिए। पहला इनका यही क्राइटेरिया रखा गया है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का। फिर दूसरा ये है कि हिंदी या फिर संस्कृत सब्जेक्ट होना चाहिए मैट्रिक में, यानी कि टेंथ क्लास में, या फिर प्लस टू की क्लास में हिंदी सब्जेक्ट यहाँ पर होना चाहिए। ठीक है, हिंदी या संस्कृत, ये तो नॉर्मल सभी के टेंथ या ट्वेल्थ के क्लास में होते ही हैं। बाकी अगर हम एडीओ के लिए बोलें तो एडीओ के लिए जो बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट हैं वो तो अप्लाई कर ही दें। बाकी जो सिंपल बीएससी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए हमने एचपीएससी को मेल किया है एंड अप्लाई करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे दी है। तो जैसे ही कुछ क्लियर होता है सिंपल बीएससी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स के लिए तो आपको agri mantra का जो ऑफिशियल टेलीग्राम का ग्रुप है वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। अगर आप बैंक ऑफ महाराष्ट्र में अपना शेयर सिलेक्शन चाहते हैं तो जुड़ें ओलिव बोर्ड से, क्योंकि हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए फ्री ई बुक्स जो आपका एग्ज़ाम क्रैक करने में काफ़ी हेल्प करेंगी। ये ई बुक्स बिल्कुल फ्री हैं, तो लेना ना भूलें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन्ड कमेंट में मिल जाएगी। फिर आगे इन्होंने बताया है कि अगर नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं, रिटर्न एग्जामिनेशन जो होगा और उसके बाद ये फिर इंटरव्यू को भी कंडक्ट कराएंगे। उसके लिए यहाँ पर इन्होंने कुछ क्राइटेरिया रखा है इंटरव्यू के लिए, इसको आप पढ़ सकते हैं। फिर यहाँ पर अगर हम सैलरी की बात करें या फिर स्केल ऑफ पे की बात करें तो चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी रहने यहाँ पर रहने वाली है प्रति महीने, जो कि काफ़ी अच्छी सैलरी है। स्टार्टिंग सैलरी आपकी चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये रहेगी, काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पर दी जा रही है। बाकी फिर आगे अगर हम यहाँ पे बात करें आ, सर्विस रूल के रिगार्डिंग यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है तो इसको आप पढ़ सकते हैं। फिर अगर एलिजिबिलिटी कंडीशन की अगर हम बात करें तो सिटीजन ऑफ इंडिया यानी कि ऑल इंडिया स्टूडेंट यहाँ पर इस पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे, चाहे वो SDAO की पोस्ट हो जिसकी हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं, चाहे फिर एडीओ पोस्ट हो जिसकी हमने प्रीवियस वीडियो में बात की थी। सबके लिए ऑल इंडिया से स्टूडेंट यानी कि सभी राज्यों के स्टूडेंट यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। फिर आगे अगर हम एज लिमिट की बात करें, आयु सीमा की बात करें, तो यहाँ पर जो है आयु सीमा जो है 21 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 35 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम 21 से 35 साल के बीच के सभी स्टूडेंट यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, आगे फिर यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन भी दिया गया है जो कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। सबका लगभग पाँच साल का एज में रिलैक्सेशन है। S C, S T, B C और सारी जो हैं पॉइंट्स यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं जिनमें एज में रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है।
आगे अगर हम रिजर्वेशन बेनिफिट की अगर यहाँ पे हम बात करें तो benefit of reservation will be given only those S C B C A B C B E W S P W B D E S M E S P category candidates who are domicile of Haryana state. यानी कि जितनी भी ये कैटेगरी यहाँ पर हमने अभी बात की, अगर उनके पास हरियाणा स्टेट का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो वो उनको यहाँ पर कैटेगरी का या फिर रिजर्वेशन का यहाँ पर बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। और सारे पॉइंट्स यहाँ पर दे रखे हैं रिगार्डिंग रिजर्वेशन, तो इनको आप पढ़ सकते हैं। आगे अगर हम एविडेंस ऑफ एज की बात करेंगे तो जो आपका एज का क्राइटेरिया जो है वो टेंथ की मार्कशीट या फिर मैट्रिक जिसको हम कहते हैं उसी से आपका मापा जाएगा, ठीक है। फिर आगे अगर हम एप्लीकेशन फ़ीस आवेदन शुल्क की बात करेंगे तो यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी के हैं, अगर फिर मेल कैंडिडेट हैं जो जनरल कैटेगरी के हैं या फिर दूसरे रिजर्व कैटेगरी के हैं और वो हरियाणा स्टेट से बाहर के स्टेट के हैं तो उनकी फ़ीस यहाँ पर एक हज़ार रुपये होने वाली है। फिर फीमेल कैंडिडेट की बात करें जो जनरल कैटेगरी की है, और अगर फीमेल कैंडिडेट जो जनरल कैटेगरी की हैं या फिर दूसरी रिजर्व कैटेगरी की हैं और हरियाणा स्टेट से बाहर की हैं तो उनके लिए यहाँ पर ढाई सौ रुपये फ़ीस है। फिर S C S T male और फीमेल कैंडिडेट जो कि हरियाणा स्टेट के हैं तो उनके लिए यहाँ पर ढाई सौ रुपये आवेदन शुल्क एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर रखी गई है। फिर यहाँ पर जो है पर्सन विद डिसेबिलिटी, यहाँ पर इनकी कोई भी फीस एग्जामिनेशन फ़ीस नहीं रखी गई है और सारे पॉइंट यहाँ पर दे रखे हैं जिसको आप पढ़ पाएंगे। फिर यहाँ पर जो है स्पेशल इंस्ट्रक्शन दे गए हैं regarding submission of online application, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन को सबमिट करने से पहले आपको इन इन बातों का विशेष ध्यान रखना है जिनको आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। आ, बाकी इन्होंने एक पॉइंट यहाँ पर क्लियर किया है कि कैंडिडेट अगर कोई भी मिस्टेक करता है एप्लीकेशन को भरते टाइम तो उसका वो स्वयं ही जिम्मेदार रहेगा। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप एप्लीकेशन फॉर्म को भरें तो जो भी उसमें इंफॉर्मेशन मांगी गई है आपकी डेट ऑफ बर्थ की, क्वालिफिकेशन की या फिर आपकी डिटेल्स की, तो आप उसको सावधानीपूर्वक भरें ताकि आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, किसी प्रकार की कोई गलती आपकी एप्लीकेशन में ना हो। फिर यहाँ पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो ज़रूरी हैं अपलोडेड करना पड़ेगा एप्लीकेशन फॉर्म के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये इनका लिस्ट दे रखा है जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। तो फ़ोटो, सिग्नेचर, जो भी आपका डिग्री मार्कशीट है, कास्ट सर्टिफिकेट है और सारे यहाँ पर जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो आपकी स्क्रीन पर है। और सारी जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और सारी जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और इस वीडियो के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।